नमस्ते स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मानव कल्याण के क्वेश्चन को डिस्क्राइब करेंगे। इस वीडियो का आपको पीडीएफ चाहिए तो वेबसाइट Vickey Study पे जाके विजिट करें, वहां पे आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में ही प्राप्त हो जाएगी। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, पेनिसिलिन प्रतिजैविक उत्पन्न होता है। इसका ऑप्शन पहला है पौधे, ऑप्शन दूसरा है विषाणु, ऑप्शन तीसरा है पी नोटेटम, ऑप्शन लास्ट वाला है कृमि। इसका सही आंसर हो जाएगा P notatum. P notatum option C इसका सही आंसर है। पी नोटेटम पेनिसिलिन एक प्रकार का प्रतिजैविक है। यह पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से उत्पन्न होता है। पेनिसिलियम पेनिसिलियम की खोज किया जाने वाला पहला प्रतिजैविक था। इसका सही आंसर है पी नोटेटम। सेकेंड क्वेश्चन है, दलहनी पौधों के जड़ पिंड में कौन जीवाणु पाया जाता है? तो इसका ऑप्शन ए है राइजोबियम, ऑप्शन बी है एजोटोबैक्टर, ऑप्शन सी है स्टेफाइलोकोकस, ऑप्शन डी है लैक्टोबैसिलस। इसका सही आंसर है राइजोबियम। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। राइजोबियम दलहनी पौधों के जड़ में राइजोबियम नामक जीवाणु होता है। इसका सही आंसर है राइजोबियम। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, पॉलीप्लोइडी को प्रेरित करने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? इसका ऑप्शन ए है साइटोकाइनिन, ऑप्शन बी है नाइट्रस अम्ल, ऑप्शन सी है कोल्विसिन और ऑप्शन डी है आई ए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है कोल्विसिन। कोल्विसिन इसका सही आंसर है। कोल्विसिन पौधों में पॉलीप्लोइड को प्रेरित करने के लिए सबसे व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C colchicine. Question number four है, एड्स किसके द्वारा फैलता है? तो इसका ऑप्शन ए है रक्त के आदान प्रदान से, ऑप्शन बी है अपरा के आदान प्रदान, ऑप्शन सी है लैंगिक संभोग से, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर बिल्कुल ही इजी है। इसका आंसर है उपयुक्त सभी से। यह सभी से एड्स फैलता है। एड्स असुरक्षित यौन संबंधों, रक्त के आदान प्रदान, माँ के शिशु में संक्रमण द्वारा से फैलता है एड्स। इसका सही आंसर है उपयुक्त सभी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक्टीरिया का खोज किसने किया था? तो इसका ऑप्शन ए है कोच, ऑप्शन बी है ल्यूनहोक, ऑप्शन सी है पाश्चर, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ल्यूनहोक ने इसका खोज किया था। एंटोनी वॉन ल्यूनहोक ने सोलह सौ तिरासी में मानव के मुंह से बैक्टीरिया की खोज की थी। इसका सही आंसर है ल्यूनहोक, इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेम कोशिका किससे उत्पन्न होता है? तो इसका ऑप्शन ए है योक सैक से, ऑप्शन बी है गर्भस्थ शिशु से, ऑप्शन सी है अस्थि मज्जा से, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। इनमें से सभी से स्टेम कोशिका का उत्पन्न होता है। स्टेम कोशिका या मूल कोशिका ऐसी कोशिका होती है जिनमें के शरीर के किसी भी अंग को कोशिका के रूप में विकसित की क्षमता होती है। तो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है, ऊतक संवर्धन द्वारा बड़ी संख्या के पौधे उत्पन्न करने की विधि कहलाती है। तो इसका ऑप्शन ए है सूक्ष्म प्रजनन, ऑप्शन बी है भ्रूण प्रवर्धन, ऑप्शन सी है सूक्ष्म प्रवर्धन और ऑप्शन डी है भ्रूण पोष प्रवर्धन। इसका सही आंसर जानने की कोशिश करेंगे। इसका सही आंसर हो जाएगा सूक्ष्म प्रवर्धन, ऑप्शन सी। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सूक्ष्म प्रवर्धन। ऊतक संवर्धन द्वारा हजारों की संख्या में पादपों को उत्पन्न करने की विधि कहलाती है सूक्ष्म प्रवर्धन। इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तितली एवं पक्षी के पंख हैं। तो इसका ऑप्शन ए है अवशोषी अंग, ऑप्शन बी है समवृत्ति अंग, ऑप्शन सी है समजात अंग, ऑप्शन डी है ए और बी दोनों, ए और बी दोनों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी समवृत्ति अंग। समवृत्ति अंग इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पेंजिनवाद सिद्धांत प्रस्तुत किया। इसका ऑप्शन ए है डार्विन, ऑप्शन सी है लैमार्क, ऑप्शन सी है बीजमान, ऑप्शन डी है डी ब्रिज। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए डार्विन। डार्विन ने पेंजिनवाद सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। इसका सही आंसर है डार्विन। अगला क्वेश्चन है, इडली डोसा के आटे में कौन सा सूक्ष्म जीव प्रयुक्त होता है? तो इसका ऑप्शन ए है ईस्ट, ऑप्शन बी है जीवाणु, ऑप्शन सी है विषाणु, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो इसका आंसर जानने की कोशिश करेंगे। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए ईस्ट। ईस्ट चावल के आटे के किण्वन में सहायक होता है, जिससे इडली एवं डोसा बनता है। तो इसका सही आंसर है ईस्ट। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यान में इनमें से मुख्यतः किनका उपयोग ऑक्सीजन उत्पादन हेतु किया जाता है? तो इसका ऑप्शन ए है शैवाल, ऑप्शन बी है कवक, ऑप्शन सी है ब्रायोफाइट्स, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। इसका ऑप्शन ए सही आंसर है, शैवाल इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, डब सना हुआ आटा इनमें से किसके कारण मुलायम हल्का होता है? तो इसका ऑप्शन ए है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी है मीथेन, ऑप्शन सी है ऑक्सीजन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड। इसका सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनने के कारण बेकिंग के दौरान आटा फूल जाता है, इस तेजी से जनन करता है और श्वसन में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। तो इसका सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड, इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। इसका ऑप्शन ए है मृदा, ऑप्शन बी है ऊष्मीय द्वार में, ऑप्शन सी है प्रदूषित जल में, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी में। इसका सही आंसर है उपयुक्त सभी में। सूक्ष्म जीव अति सूक्ष्म होते हैं और यह सर्वव्यापी होते हैं। सूक्ष्म जीव जल, वायु, मिट्टी सभी में पाए जाते हैं। सूक्ष्म जीव को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का इस्तेमाल किया जाता है। इसका सही आंसर है उपयुक्त सभी। आज का हमारा यही में समाप्त हो जाता है। I hope आपको समझ आ गया होगा। और अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो Vickey Study पर जाके विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.